फाइनली अब बनेगा India Superpower. और किसी भी कंट्री को सुपर पावर बनने के लिए बहुत सारे पैरामीटर्स पे उतरना पड़ता है, उसमें सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है मैन्युफैक्चरिंग और वो भी इलेक्ट्रॉनिक्स की, क्योंकि हमें मालूम है इलेक्ट्रॉनिक्स फील्ड बहुत स्पीड से इंक्रीज़ करने वाली है। और स्पेशली धक्का जो लगा हमें 2020 में लगा, जहां पे कोरोना आया और सब जो डिपेंडेंसी थी वो चाइना पे थी और चाइना ने पूरा क्लोज डाउन किया। तो सारे मतलब बात की जाए तो देश कहीं ना कहीं डायरेक्टली और इनडायरेक्टली इफेक्ट हुए। तो फाइनली अब इंडिया ने भी उसी टाइम ये सोचा था कि हम अपनी इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केटिंग बुनियाद से स्टार्ट करेंगे और अपने खुद के मैन्युफैक्चरिंग इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट तैयार करना शुरू करेंगे। तो finally manufacturing electronics component government ने अब अप्रूवल दे दिया है 34 इलेक्ट्रॉनिक्स कंपोनेंट्स का, जहां पे अब बात की जाए तो मैन्युफैक्चरिंग प्रपोजल दिया गया था, जिसका प्राइस फाइनली गवर्नमेंट ने अप्रूवल कर दिया है ग्यारह हज़ार एक सौ सत्तासी करोड़ रुपए, जो कि अब इन कंपनियों को दिए जाएंगे अलग-अलग लोकल मैन्युफैक्चरिंग को, जिससे कि अब इंडिया में भी इलेक्ट्रॉनिक्स मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट हो पाएगी। जैसे कि हम बात करें, क्योंकि मैं भी पहले अली एक्सप्रेस से, अलीबाबा से मंगाता रहता था, लेकिन क्या होता था जो मुझे प्राइस वो उन्नीस रुपये बीस रुपये में, मतलब आप अली एक्सप्रेस से आज की डेट में बैन है इंडिया में, बट पहले ये ओपन थी तो उन्नीस बीस रुपये में आप बाया इंडियन पोस्ट अपने घर पे डिलीवर करवा सकते थे प्रोडक्ट। लेकिन वही प्रोडक्ट मुझे ग्यारह रुपये या बीस रुपये में अली एक्सप्रेस पे मिलता था, लेकिन टाइमिंग जो इसका बात की जाए डिलीवरी टाइमिंग थी वो बहुत ज़्यादा लंबी थी, मतलब एक महीना डेढ़ महीना लग जाता था प्रोडक्ट को आने में। लेकिन वही प्रोडक्ट आप अमेज़ॉन पे या फ्लिपकार्ट पे ख़रीदते थे तो उसके चार गुना या पाँच गुना प्राइस आपको देना पड़ते थे, सौ डेढ़ सौ रुपये का पड़ता था उसके बाद उसका डिलीवरी चार्ज। तो ये बहुत बड़ा फ़र्क था कि मतलब बीच में जो बात की जाए कमिश्नर जुड़ जाते हैं तो इससे प्राइस हाइक नहीं डबल ट्रिपल हाइक हो जाता है। तो उसे देखते हुए अब फाइनली आपको इंडिया में ही मैन्युफैक्चरिंग मिलेंगे तो आपको सस्ते प्राइस में अच्छे प्रोडक्ट में मिल पाएंगे। जो अप्रूवल भेजा, मतलब बात की जाए एप्लीकेशन भेजी गई थी, 120 एप्लीकेशन भेजी गई थी अंडर आ स्पैक और डोमेस्टिक कंपोनेंट को। फाइनली जो अप्रूवल मिला 34 कंपोनेंट्स को मिला। और जो इसकी स्टार्टिंग की गई थी 1 अप्रैल 2020 में, फाइनली गवर्नमेंट ने सोचा था कि हाँ हम अपने लोकल मैन्युफैक्चरिंग को प्रमोट करेंगे। बट आप हमारे चैनल पर फर्स्ट टाइम आए हो, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। और आपको जानना हो कि आपके एरिया में या सिटी में अभी 5G आया है या नहीं आया, कितना टाइम लगेगा, वो सब कुछ हम आपको इन्फॉर्मेशन अपने WhatsApp नंबर पर प्रोवाइड करवा देते हैं। तो आप डायरेक्टली कॉन्टैक्ट कर सकते हो, पूरी इन्फॉर्मेशन ले सकते हैं लाइव लोकेशन के साथ। और हम बात करें यहाँ पे फाइनली गवर्नमेंट ने अब एक भारी भरकम बजट जो है वो अप्रूव कर दिया है कंपनियों के लिए ग्यारह हज़ार एक सौ सत्तासी करोड़, जिससे कि अब जो लोकल मैन्युफैक्चरर है उन्हें ताकत मिलेगी और कहीं ना कहीं जो इंडिया की बात की जाए इलेक्ट्रॉनिक्स मार्केट है वो अब ग्रो करेगी और आपको ईज़िली बहुत सस्ते प्राइस में और आपको सस्ते कंपोनेंट देखने के लिए मिल जाएंगे, जो कि नॉर्मली इलेक्ट्रॉनिक्स। और आज की डेट में आप सुबह की चाय से लेके शाम के बात की जाए सिर्फ बेड तक आप सोते हैं वहाँ पे भी इलेक्ट्रॉनिक्स का यूज़ होता है। तो जैसे कि बात की जाए वो कौन से मैन्युफैक्चरर हैं जिन्हें ये सब कुछ दिए जाएंगे कंपोनेंट बनाने के लिए, मैन्युफैक्चरिंग के लिए, और जिन्हें पैसा भी मिलेगा इस चीज़ का, तो यहाँ पे बात करी जाए तो टाटा इलेक्ट्रॉनिक्स सबसे पहले इसमें हाथ मार रही है। बात करें सैमसंग डिस्प्ले और नो बात की जाए Samsung display Noida private limited और Salcomp technology, Sarsa semiconductor, IDEMIA Siscon, Dekhi electronics, Molex India and Continental device India private limited. तो यहाँ पे ये लोकसभा में बाया रिटर्न पेपर दिया गया था। बात की जाए तो ministry of state for electronics IT के तरफ से Rajeev Chandrasekhar ने और कहा था कि हाँ फाइनली अब अप्रूवल हो गया है, लेकिन जो अप्रूवल टाइमिंग है वो अराउंड तीन साल है। अब इसे मैन्युफैक्चरिंग फील्ड में ऑन ग्राउंड उतरने में अब कितने साल लगेंगे वो सबसे बड़ी चिंता की बात है, क्योंकि अप्रूवल ही जल्दी मिल जाता तो शायद आज से या हम बात करें आने वाले दो हज़ार चौबीस या पच्चीस से मैन्युफैक्चरिंग स्टार्ट हो जाती, बट अब कितना टाइम लगेगा आने वाली न्यूज़ अपडेट में आपको रेगुलर अपडेट करते रहेंगे। ये वीडियो आपको अच्छे लगे चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा। धन्यवाद।